Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ में ये makeup लुक शेयर कर रही हूँ। जिन्हें makeup करना बिल्कुल भी नहीं आता वो ये वीडियो देखकर आसानी से अपना makeup कर सकते हैं। और वीडियो को फुल वॉच करें, makeup के सारे स्टेप बताएं। makeup करने से पहले मैंने फेस को वॉश करके गुड वाइब्स का जैस्मिन मिस्ट फेस पर अप्लाई किया है। आप टोनर या गुलाब जल भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में मैंने मॉइस्चराइजर अप्लाई किया है गुड वाइब्स का सिया बटर। आप चाहे तो कोई सा भी मॉइस्चराइजर अप्लाई कर सकते हैं, आप निविया क्रीम भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद मैंने मेलियो का प्राइमर फेस पर अप्लाई किया है और उसके बाद में मैंने लिया है फिट मी मेबलिन का फाउंडेशन, शेड नंबर है इसका 230 और इसको मैंने पूरे फेस पर फिंगर की हेल्प से अप्लाई किया है। और उसके बाद में मैंने ब्यूटी ब्लेंडर को पानी में अच्छे से वेट कर लिया है और उसको अच्छे से स्क्वीज करना है, अच्छे से निचोड़ लें। उसके बाद में डेप डेप करके अच्छे से ब्लेंडिंग करें। ब्लेंडिंग बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से करना है, डेप डेप करके और अच्छे से ब्लेंड करें। जितने अच्छे से हम ब्लेंडिंग करते हैं हमारा makeup उतना ही फ्लॉलेस होता है। अच्छे से ब्लेंड कर ले। अब मैंने फाउंडेशन को अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और उसके बाद में मैंने लिया है गुड वाइब्स का लिप बाम, लिप्स पर अप्लाई किया है। और उसके बाद में ये फिट मी मैबलिन का कंसीलर है और इसको मैंने अपने फेस के हाईलाइटिंग फीचर्स को उभारने के लिए अप्लाई किया है। हमारे फेस के जो भी हाईलाइटिंग पॉइंट होते हैं वहाँ हमें हाईलाइटिंग करनी है। लाइट शेड कंसीलर से हाईलाइटिंग करते हैं और आइस के पास जब ब्लेंडिंग करें तो हमें ऊपर की ओर देखना चाहिए, जिससे हमारी आइस के नीचे क्रीज लाइन नहीं पड़ती है। और अच्छे से ब्लेंडिंग करना है, बिल्कुल डेप डेप करके हल्के हल्के हाथों से। और ये स्विस ब्यूटी की कंटोरिंग स्टिक है, इससे मैंने अपने फेस के कंटोरिंग पॉइंट को कंटोरिंग करी है।
अब आप देख सकते हो इस तरह से मैंने कंटोरिंग करी है और इसको ब्लेंडिंग हमेशा ऊपर की ओर करना चाहिए चिकबोन पे। आप देख सकते हो किस तरह से मैं ब्लेंड कर रही हूँ। ऊपर की ओर बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से ब्लेंडिंग करें। और अब मैंने नोज़ पे ब्लेंडिंग की है और जो लाइन पे हमें नीचे के साइड में इस तरह से हमेशा इसी तरह से ब्लेंडिंग करना चाहिए कंटोरिंग की। और इसके बाद में मैंने लिया है, आप देख सकते हो मैंने कंटोरिंग को अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। और इसके बाद में मैंने लिया है मेलियो का लूज पाउडर हमारे makeup को सेट करने के लिए। और इसके बाद में आप जो लाइन पे इस तरह से पाउडर को अप्लाई करेंगे तो हमारी जो हमने कंटोरिंग करी है वो बहुत ही अच्छा शेप आता है। और ये है ब्राउन कलर की आईब्रो डिफाइनर, ये है स्विस ब्यूटी की, इसी से मैंने अपनी आईब्रो को डिफाइन किया है। अब आप देख सकते हो किस तरह से मैंने अपनी आईब्रो को डिफाइन किया है और स्कूली ब्रश की हेल्प से मैंने अच्छे से ब्रश कर लिया है, कॉम कर लिया है आईब्रो पे। और इसी तरह मैं अपनी सेकंड आईज पे भी आईब्रो को डिफाइन कर लूँगी और मैंने दोनों आईब्रो को अच्छे से डिफाइन कर लिया है। और इसके बाद में मैंने स्विस ब्यूटी का कंसीलर लिया है और इसको मैंने अपनी आईलिड पर अप्लाई किया है। और इसके बाद में मैं इसको आईब्रो के अपर साइड भी इस तरह से अप्लाई करूँगी, जिससे हमारी आईब्रो की शेप एकदम प्रॉपर और बहुत अच्छी शेप दिखती है। और हम जो भी कलर लगाते हैं आई शेडो के, वो पॉप आउट होकर दिखते हैं। तो आप भी इस तरह से कंसीलर ज़रूर अप्लाई करें और उसके बाद में अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंडिंग कर लें। अब मैंने ब्यूटी ग्लेस की आई शेडो पैलेट में से लाइट स्काई ब्लू कलर को पिक किया है और इसको मैंने क्रीज लाइन पे अप्लाई किया है और इसको अच्छे से ब्लेंड करना है। ब्लेंडिंग मैंने बहुत अच्छे से करी है और ऐसे ही मैं अपनी सेकंड आइज पे भी ब्लेंडिंग कर लूँगी। और इसके बाद में मैंने ली है ब्यूटी ग्लेस की गॉर्जियस में आई शेडो पैलेट में से डार्क ब्लू कलर लिया है और फिर से मैंने इसको क्रीज लाइन पे और आउटर कॉर्नर पे अप्लाई किया है। आउटर कॉर्नर पे अप्लाई करना है और अच्छे से ब्लेंड करना है। जितने अच्छे से हम ब्लेंडिंग करते हैं, हमारे आई शेडो के कलर उतने ही पॉप आउट होके दिखते हैं और हमारे बहुत अच्छा आई शेडो का कलर मिलेगा। इस तरह से अच्छे से ब्लेंडिंग करना है और आउटर कॉर्नर पे जिस तरह से मैं ब्लेंड कर रही हूँ, इसी तरह से आपको भी ब्लेंड करना है। आप देख सकते हो किस तरह से मैं ब्लेंडिंग कर रही हूँ और उसके बाद में मैंने हल्का सा ब्लैक कलर लिया है और उसको मैंने आउटर कॉर्नर पे अप्लाई किया है और बिल्कुल हल्का सा लिया है और बस आउटर कॉर्नर पे इस तरह से आपको ब्लेंड करना है, जिससे हमारा आई शेडो का लुक बहुत ही प्यारा आएगा। उसके बाद मैंने स्विस ब्यूटी का हाइलाइटर लिया है और इसको मैंने सेंटर में अप्लाई किया है आई बॉल पे और ऐसे ही मैंने सेकेंड आइज पर भी अप्लाई किया है। और इसके बाद में मैंने लिया है ग्लू लिया है, ग्लिटर ग्लू, और उसको मैंने आई लीड पे अप्लाई किया है। ये ग्लिटर ग्लू है और इसको आई लीड पे अप्लाई करेंगे जहां हमने हाइलाइटर अप्लाई किया है और इसको हमें सेंटर में ही अप्लाई करना है, जिस तरह से मैं कर रही हूँ। बिल्कुल ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं लेना है, थोड़ा सा ही ग्लू लेना है और ये ग्लिटर मैं अप्लाई करूँगी और बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से प्रेस करते हुए हमें अप्लाई करना है। ब्रश की हेल्प से प्रेस करते जाएं बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से। बहुत अच्छा ग्लिटर है और बहुत ही अच्छा ग्लू भी है ये। और आपको इसका लिंक चाहिए हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक शेयर कर दूंगी। बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में ये ग्लू है और ग्लिटर है, बहुत ही प्यारे प्यारे ग्लिटर है। और मैंने इसको अपनी आईलिड पे अप्लाई कर लिया है, आप देख सकते हो। अब मैंने डार्क ब्लू कलर को लोअर लैश लाइन पे अप्लाई किया है और अच्छे से ब्लेंडिंग करी है। और इस तरह से अप्लाई करने से हमारा आई शेडो का लुक बहुत ही प्यारा आता है। अब मैंने लैक्मे का आईलाइनर अप्लाई किया है।
मस्कारा अप्लाई करने से पहले हमें आई लेशेस को कर्ल कर लेना चाहिए, उससे हमारी आई लेशेस बहुत ही प्यारी लगती है। और मैंने आई लेशेस को कर्ल कर लिया है और उसके बाद में मैंने किस ब्यूटी का मस्कारा अप्लाई किया है। मस्कारा को बहुत अच्छे से अप्लाई करना है और मैंने लोअर लैश लाइन पे भी अप्लाई कर लिया है। अब मैंने ब्लशर अप्लाई किया है। आई शेडो में से ही मैंने ब्लशर का कलर लिया है और आप भी कर सकते हो, जो ब्लशर आपको लगाना हो आई शेडो में से वो कलर ले सकते हो। और उसके बाद में मैंने ये है मियोन की लिपस्टिक है और इसको मैंने अपने लिप्स पर अप्लाई करी है। ये मरून कलर की बहुत ही प्यारा शेड है, इसका रेड वाइन का शेड है और इसको मैंने अप्लाई कर लिया है। और मैंने स्विस ब्यूटी का हाइलाइटर लिया है और इसको ब्रो बोन पर अप्लाई किया है। और जो भी हमारे फेस के हाईलाइटिंग पॉइंट होते हैं वहाँ पर मैंने हाईलाइटिंग की है और उसके बाद में ब्रश की हेल्प से हाईलाइटिंग की है चिक बोन पर। और अच्छे से हाईलाइटिंग करने के बाद में मैंने आईज में वाइट काजल अप्लाई किया है मेलियो का और मेलियो के ही makeup फिक्सर से मैंने makeup को फिक्स किया है। और ये मेरे makeup का फाइनल लुक है। और आपको ये makeup लुक पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक करें, जिससे मेरे वीडियो के आने वाले न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताएं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।